Hello guys, welcome to Step Up Lives. This video will talk about the precautionary dose booking, how it has to be done, what are the things to be kept in mind. सब कुछ इस वीडियो में बताया जाएगा, अंत तक देखिएगा। डेफिनेटली हम एक लाइव डेमो भी बताएंगे किस तरीके से आपको इंटरफेस नज़र आएगा cowin पर अगर आप एलिजिबल हैं covid 19 के Precautionary Dose के लिए। सबसे पहली बात जो है कि जो लोग एलिजिबल हैं वो हैं 60 प्लस विद कोमॉर्बिडिटीज़, और जो लोग हैं जो इस केस में फ्रंट लाइन वर्कर या हेल्थ वर्कर कैटेगरी में आते हैं। तो सबसे पहली चीज़ ये होने वाली है कि अगर आप एलिजिबल हैं तो आपको एक एसएमएस आ गया होगा आपके रजिस्टर्ड cowin नंबर पर कि आपका डोज जो है प्रिकॉशनरी का, अब आप एलिजिबल हैं और आप cowin पर जाकर बुकिंग कर सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आपको समझने की है कि आप चाहें तो डायरेक्टली वॉक इन भी कर सकते हैं अगर आप एलिजिबल हैं, आपके पास एसएमएस आ चुका है, या फिर आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके चेक कर सकते हैं कि आपका Eligibility पड़ता है या नहीं और आप इस डोज को लेना चाहेंगे नहीं। अगर आपको एसएमएस आया तो आपको क्या करना है, आपको फटाफट जाना है cowin पर, अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से लॉगिन करना है जिस पर आपको ये मैसेज आया है। जैसे ही आप Registration वाले नंबर पर लॉगिन करते हैं, यहाँ से आपको रजिस्टर करने की कोशिश करनी है अपने cowin नंबर डालकर, क्योंकि आपको ऑनलाइन Registration करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि वहाँ पर आपको कोई queues as well as out of stock का दिक्कत नहीं फेस करनी होगी। फटाफट हम आपको इंटरफेस दिखा देते हैं किस तरीके का नज़र आएगा अगर आप एलिजिबल हैं तो। फटाफट हम स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पहुँच जाते हैं जहाँ पर हम देख पा रहे हैं यहाँ पर एक कैंडिडेट है हमारे सामने जो जिनके लिए Precautionary Dose का Eligibility सेवेंथ ऑफ जनवरी 2022 पर यहाँ पर क्लियरली दिखा रहा है। आप देखेंगे यहाँ पर शेड्यूल है Precautionary Dose का क्लियरली ऑप्शन नज़र आ रहा है। यहाँ से हम टैप करेंगे तो ऑप्शन आ जाएगा कि आपने जो प्रीवियस वैक्सीन ली थी वही वैक्सीन को शेड्यूल करने का ऑप्शन आपको मिलेगा। यहाँ से अगर आप चाहें तो डिस्ट्रिक्ट में सेक्शंस में आप डाल सकते हैं और यहाँ पर से आप सर्च का ऑप्शन यूज़ करके free and as well as paid options को एक्सप्लोर कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखें कोविशील्ड जो है वो 750 में अवेलेबल है। अगर आप फ्री वाले सेक्शंस को चेक करेंगे तो यहाँ पर आप देखें घाटकोपर में या फिर कुछ लॉ सेक्शंस में ये अवेलेबिलिटी दिखाई दे रही है। मान लो मैं यहाँ पर से एक ऑप्शंस को सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ पर से डिटेल मुझे मिल जा रहा है और मैं यहाँ पर जाके कंफर्म करके स्लॉट को डायरेक्टली बुक कर सकता हूँ। यहाँ पर आपने देखा कि किस तरीके से हमने आसानी से वैक्सीनेशन का बूस्टर डोज यानी Precautionary Dose को किस तरीके से बुक किया। इसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको 39 वीक्स हो गए हों आपके सेकेंड डोज से, ऑटोमेटिकली आपको cowin के द्वारा एक एसएमएस आ जाएगा जिसको आप लेकर डायरेक्टली वॉक इन भी कर सकते हैं या फिर आप cowin पर स्लॉट अवेलेबल हो तो उसकी बुकिंग आप कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और डेफिनेटली चेक करिएगा अपने सीनियर सिटीजन्स का बूस्टर डोज एलिजिबल हो पाया है या फिर नहीं। Thank you so much and bye bye.